है गाइस यह है मेरा POCO F1 रुनिंग लेटिस्ट MIUI 10 ग्लोबल बेटा 9.1.10 ओफिशली 4K 60fps एंट 1080p 60fps इस अपडेट के साथ आपको नहीं मिलेगा अपने पोको F1 में रुनिंग लेटिस्ट ग्लोबल बेटा 9.1.10 गैस यह एक मोडियूल है और मैंने इसे ग्लोबल बेटा रॉम में यारी 9.1.10 और शौमी ईयू रॉम में 9.1.10 दोनों में ट्राइ किया बट अन्फॉर्चुनेट यह ईयू रॉम के साथ सपोर्ट नहीं करता और ग्लोबल बेटा रॉम में यह पॉफेक्टली काम करता है वैसे मैंने ग्लोबल स्टेबल रॉम में इसे अभी ट्राइ नहीं किया और मुझे ऐसा लगता है इसमें भी यह काम नहीं करेगा आप चाहो तो इसे कस्टम रॉम्स यानि लीनिय जोईस या फिर पिक्सल एक्स्पीरियंस के साथ भी ट्राइ कर सकते हो यह काम करेगा गैस कल मैंने 4K and 1080p दोनों रिकॉर्ड किया है 30fps and 60fps के साथ आप यहाँ पे सैंपल देख सकते हो आटो रिक्षा में भी मैंने ट्राइवल करते हुए लिया था और कुछ वाक करते हुए भी झाल झाल अब में आपको बताओंगा इंस्टॉलेशन प्रोसेस और गाईज इस वीडियो का क्रेडिट जाता है टेलग्राम ग्रूप को जहां मुझे ये मॉडियोल मिला लिंक मैंने डिस्क्रेप्शन ने दे दिया है गाईज अगर आपको ये मैजिस्क मॉडियोल इंस्टॉल करना है अपने पोको F1 में तो उससे पहले आपको अपना बूर्ट डोडर अनलॉक करना पड़ेगा और साथ में इंस्टॉल करना पड़ेगा TWRP रिकवरी और कैसे करना है इस पे आपको YouTube पे बहुत सारे वीडियोज मिल जाएगे TWRP इंस्टॉल करने के बाद आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा मैजिस्क मैंने मैजिस्क 18 इंस्टॉल किया है फिर मैजिस्क मैनेजर अप उपन करके आपको जाना है मॉडियोल सेक्शन में उसके बाद नीचे आपको दिखेगा एक yellow button उसके टैप करके आप ANX module zip select कीजिए और इससे install कीजिए installation के बाद आप phone को reboot कर दीजिए phone boot हो जाने के बाद helper 1.2 apk file install करना है device में और इसे install करने के बाद app open कीजिए root permission grant कीजिए उसके बाद अंदर आपको दिखेगा दो option install and restore install button पर tap कीजिए और process complete हो जाने के बाद फिर से phone को reboot कर दीजिए बस हो गया now enjoy 60 fps with 4k and 1080p videos guys helper 1.2 app के अंदर आपको restore का option मिलेगा इससे tap करके आप वापिस से पुराने position में यानि 30 fps को restore कर सकते हो और ANX camera module जो है यह एक module है तो इससे आप manager आप में जाकर module section से इसे अनिंस्टॉल कर सकते हो ज्यादा जानकरी के लिए आप telegram group में visit कर सकते हो thanks for watching guys subscribe करना मत भूलना और देखते रहे यह iPhone box